अभी का वक्त डिटेक्टिव चिम चो मल्टिवर्स के मैप के साथ कुछ मुजिकल नोट्स को स्टड़ी कर रहा था और फ्यू डूनने की कोशिश कर रहा था और साथे साथ अपने डंबोती दिमाख से वो सोच रहा था अपनी ओरिजिन स्टोरी जहापर वो याद करता है कि फ्रेट के जरिये बचाये जाने के भाद जब फ्रेट का कतलो हुआ तो वो वहाँ से भाग गया और उसे एक दोस्त मिला और उसे बचाये गया वर्जिल के जरिये जिसने उसे एक ऐसी जगा के बारे में बताया जो कि फॉंटन ओफ यूद था और वो चिम के लिए हल डून सके और सबसे पहले उसने अपने दोस्त फ्रेट के कतलगा पदला उन तीन लोगों से लिया और दुसरी तरफ हम देखते डार्क मल्टिवस में नाइटमेर बैटमेंस के साथ बार्बर टॉस एक इविल म्यूजिक सुन रहा था और ये काानी यह से शुरू हो और इसी तरह में दोसरी जगा पर रेवन फ्लैस और साइबॉर्ग अल्टिमा थूल के जरीए मल्टिवर्स में एक ऐसा सुलूशन ढूर रहे थे जो कि सारे मसीबत से उन्हें बाहर निकाल सके और तबम देखते हैं कि वो थे अल्टिमा थूल में दो मल्टिवर्स ब्लीड पर जहाँ पर रेवन अपनी ताकत के जरीए उस अल्टिमा थूल को कंट्रोल करके कोई सुलूशन ढूने की कोशिश कर रही थी लेकिन तब हम देखते हैं बैटमर हुलास अपनी शिप के साथ उन पर हमला बोल रहा था और मिसाइल्स फायर करते हुए वो उन्हें चोट प पासली आगे बढ़ रही थी बाकिकी नैटमेर वैटमैंस प्लैन करते हैं उस अल्टिमा थूल में जाकर उन सभी को मारने की और मल्टिवस ब्लीड पर वो सारे ही अल्टिमा थूल पर एक दूसे जटकरा जाते हैं यहाँ पर दाउन प्रेकर आता है रेवन को मारने के वो उन सभी अंदेरा के क्रीचेर्स को अपने कफजे में करके उन दोनों के ऊपर छोड़ देती हैं यहाँ पर साइबॉर्ग के लिए मर्टर मेशन चे निपटना इतना असाल नहीं था वो कुछ अद्टक उस पर भारी तो पढ़ रहा था लेकिन फिर भी वो बैटमैन होन कुछ ब्लिंग कोने वाला है और तभी वो बलता है रेट डेट को और रेट डेट पिच्छी से आपकर बैरे एलन को पकड़ लेता है लेकिन बैरे एलन कहता है तुम भी लेट हो और तभी उस केजड़ भी यूनिवर्स में एक धमाका होता है और रेट डेट के साथ कुछ पन होनी होती है और वो कहता है मैं बैरे हूँ बैरे एलन ब्रूस अब जा चुका है आके मेरे साथ क्या हुआ जिस पर वो कहता है तुमारे उपर जो पॉजिटिव एनरजी गीरी है उस वज़े से तुमारे अंदर की डार्क सैट चली गई है और अब तुम हमें से एक बन हो और तब वो पूछता है मैं तुमारे क्या मदद कर सकता हूँ इस पर वो कहता है हम अभी इंफिनिटी पर खड़े हैं और हम जो भी कर सकते हैं वो हमें हीरो बनाएगा लेकिन हमें जो करना है वो अभी यहां से शुरू करना होगा और वो दोनों ही मल्टिवस को फीटने कर रहे हैं जिस वज़े से सारे हिरो विलन बनते जा रहे हैं और उनके नाइट मेर्स पैदा होते जा रहे हैं तुसी तरफ हम देखते हैं डॉन प्रेकर ने अपने क्लीचेस पर कंट्रोल पा लिया था और वो रेवर पर भारी पढ़ने लागा था लेकिन तभी मर्डर मश के साथ डाउन ब्रेकर को अंटी माथूल से बाहर फिक देता है और यहां रेड डेट के अंदर बसा बैरे एलन डेवर सिटर से फ्लेश को बचाने के लिए अपनी लाइफ का सक्रिफास देने के लिए तयार हो जाता है और तब यह सब देखकर बैटमैन हू लाफ्स कहता है मुझे पता था ऐसा होगा कियोंकि तुम्हें सिर्फ आदा बैटमैन था और इसी वज़े से तुम्हें भी सिर्फ आदा प्लान ही पता था तुम्हें पता है कि वो करे भी यूनिवर्स टार्क मल्टी वर्स का था इसका मतलब तुम जानते हो कि डार्क एनरजी अब भी तुम में है और इसी बात का फाइदा उठागर वो रिड डेत को मार देता है इसरे तरफ हम देखते है कि अल्टिमा थुम में अभी भी कुछ रिडिंग्स मिल रही थी जिसका मतलब था कि होप अभी भी जिन्दा है वहाँ पर ब्लैक ऑफ आइसलेंड में इटेटिव चिंप को सभी लोग डम समझने लगे थे क्योंकि वह अपने दिमार के साथ धिरे धिरे एक चिंप पर कनवर्ट होने लगा था लेकिन चाथते वह उसे एक नोट मिलता है क्योंकि साइबोर्ग ने ओल्ड नोट के दरिये तैयार किया था और तब वो समझ जाता है कि हमें सिफ रेट टॉर्णेडो को एक्टिवेट करना है और वो ऐसा ही करता है और जब वो रेट टॉर्णेडो को एक्टिवेट करता है तब वो पहले सब तरफ तभाई मचाने लगता है लेकिन जब वो ठक जाता है तब वो बताता है कि आखिर उसके साथ हुआ क्या था वो कहता है जब हम House of Heroes पर गए तब हमने बलती से वो डोर ओपन कर दिया जो कि Barbaros को हमारे यूनिवर्स में लाना चाहता था इसलिए हम वापस आना चाहते थे House of Heroes सिर्फ और सिर्फ एक चलावा था हमें वहाँ तक ले जाने के लिए इसलिए हम वापस धर पर आ गए और साथिसाथ वो कह रहा था जो वोर्ड अभी मेंने कहे उसका मतलब है कि सिर्फ और सिर्फ टेरर तुसरी तरह हम देखते है Ultima Thul में Raven, Scyborg, and Flash तीनों ही देख रहे थे कि house of heroes अब नहीं रहा और वो कह रहे थे जो मिसल्स वो Ultima Thul पर fire कर रहे थे हम पर नहीं और कि house of heroes फर fire कर रहे थे और तब हो देखते है कि house of heroes इब रहा ही नहीं लेकिन तबी डिटेक्टिव चिंग के सर में कुछ हल चल होती है और वो देखता है अपने सर में कि वहाँ पर सारे हाउस ओफ हिरोज के हिरोज जो की आदमी नहीं बलकि वोगो की तरह थे वो कह रहे थे हम तुम्हें कई सालों से वाच कर रहे थे और इम्मोर्टिलिटी जो क आप मुझे कमेंट करकी बता सकते हैं वह साथे साथ अगर आपके पास इस वीडियो के अलागा कोई और जानका रही है तो भी आप मुझे बता सकते हैं तो मिलते हैं बगली वीडियो में तब तक के लिए थैंकी फ्रेंड्स एंजो दुलाइज झान्देबाद और चाहिए प्रेंड़ खादा बता सकते हैं